हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सभी का 4apki_Success में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में अभी हम लोग ज्योग्राफी के 15 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को देखने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले हर एक Exams के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। तो इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और इन्हें याद कर लीजिएगा, ठीक है। आप इस वीडियो का फ्री पीडीएफ फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या तो फिर आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके वहां से भी फ्री में आसानी से इसका पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने का लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ओके, तो चलिए अब क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी श्रृंखला भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है? तो देखिए, भारत की सबसे प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है अरावली पर्वत श्रृंखला। अरावली पर्वत श्रृंखला कहाँ स्थित है? राजस्थान राज्य में स्थित है। अरावली की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो वह है गुरु शिखर, जो कि माउंट आबू पर स्थित है। इसकी ऊंचाई 1722 मीटर है। अरावली के पश्चिमी ओर से माही और लूनी नदी निकलती है। लूनी नदी कच्छ के रण में जाकर गायब हो जाती है। अरावली के पूर्व की ओर से बनास नदी निकलती है। हिमालय पर्वत जो है यह नवीन पर्वत का उदाहरण है, ठीक है। हिमालय पर्वत नवीन पर्वत, अ, का, नवीन पर्वतमाला का उदाहरण है। पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट ये दोनों किसका हिस्सा है? तो ये दोनों प्रायद्वीपीय पठार के हिस्सा है। अगला प्रश्न है, कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र कौन से राज्य में स्थित है? तो कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र यह तमिलनाडु राज्य में स्थित है। इसके अलावा भारत में और भी परमाणु ऊर्जा केंद्र है, जैसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे, अ, तारापुर परमाणु ऊर्जा संयंत्र यह कहाँ स्थित है? तो यह महाराष्ट्र में है। कैगा परमाणु ऊर्जा संयंत्र यह कर्नाटक में स्थित है। काकरापार परमाणु ऊर्जा संयंत्र गुजरात में है। कलपक्कम परमाणु ऊर्जा संयंत्र और कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र ये दोनों तमिलनाडु राज्य में स्थित है। नरोरा परमाणु ऊर्जा संयंत्र यह उत्तर प्रदेश में स्थित है। रावत भाटा परमाणु ऊर्जा संयंत्र यह राजस्थान में स्थित है। तो आप इन सभी को याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस ग्रह को लाल ग्रह के नाम से भी जाना जाता है? तो लाल ग्रह के नाम से मंगल ग्रह को जाना जाता है। इसका रंग लाल किसके कारण है? आयरन ऑक्साइड के कारण है। शुक्र ग्रह को, अ, सुबह का तारा या भोर का तारा कहा जाता है। शुक्र पृथ्वी का सबसे निकटतम, सबसे चमकीला एवं सबसे गर्म ग्रह है। शुक्र को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह भी कहा जाता है, क्योंकि यह घनत्व, आकार एवं व्यास में पृथ्वी के समान है। पृथ्वी, अ, इसे नीला ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। और बुध जो है यह सूर्य का सबसे नजदीकी ग्रह है। यह सौर मंडल का सबसे छोटा व सबसे हल्का ग्रह है। अगला प्रश्न है, थार का रेगिस्तान किस राज्य में स्थित है? तो थार का रेगिस्तान जो है, अ, यह राजस्थान राज्य में स्थित है। यह भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान है, ठीक है। थार का मरुस्थल जो है यह भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल है। और देखिए, थार का रेगिस्तान सिर्फ भारत में ही नहीं है, बल्कि, अ, इसका जो विस्तार है पाकिस्तान तक भी यह फैला हुआ है। थार मरुस्थल का सर्वाधिक विस्तार भारत में राजस्थान के जैसलमेर जिला में है। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल यानी रेगिस्तान कौन सा है? तो वह है सहारा मरुस्थल, यह उत्तरी अफ्रीका में स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत में श्वेत क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो भारत में श्वेत क्रांति का जनक फादर ऑफ व्हाइट रिवॉल्यूशन यह कहा जाता है डॉक्टर वर्गीज कुरियन को, ठीक है। श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? तो इसका संबंध दूध उत्पादन से है, मिल्क प्रोडक्शन से। भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? यह भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है। तो भारत में हरित क्रांति का जनक डॉक्टर एम एस स्वामी स्वामीनाथन को कहा जाता है, ठीक है। डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। हरित क्रांति का संबंध किससे है? खाद्यान्न से है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, दुनिया की दूसरी ऊंची चोटी कौन सी है? तो देखिए दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है केटू, ठीक है, केटू है। केटू को गॉडविन ऑस्टिन के नाम से भी जाना जाता है। केटू जो है यह भारत की सबसे ऊंची और दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। इसकी ऊंचाई कितनी है केटू की? तो इसकी ऊंचाई है 8611 मीटर, ठीक है, 8611 मीटर। विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो विश्व की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट। इसकी ऊंचाई कितनी है? 8848 मीटर है। 8848 मीटर है माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई और यह नेपाल में पड़ता है। अनईमुदी, अनईमुदी जो है यह दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। इसकी ऊंचाई है छब्बीस सौ छब्बीस सौ छियानवे मीटर। यह अन्नामलाई की पहाड़ी पर स्थित है। अगला प्रश्न है, माउंट माउंट एवरेस्ट की चोटी पर पहुंचने वाली पहली महिला कौन थी? तो माउंट एवरेस्ट की चोटी पर पहुंचने वाली पहली महिला जुंको तबई थी, ठीक है। जुंको तबई ये कहाँ की रहने वाली थी? तो ये जापान की थी। जुंको तबई ने एवरेस्ट फतह कब की थी? तो 1975 ईस्वी में की थी, 1975 में। अच्छा, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो वह थे नेपाल के तेंजिंग शेरपा और न्यूजीलैंड के एडमंड हिलेरी, ठीक है। यानी कि माउंट एवरेस्ट पर सबसे पहले प्रथम व्यक्ति, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले प्रथम व्यक्ति थे तेंजिंग शेरपा और एडमंड हिलेरी। इन दोनों ने एवरेस्ट फतह कब किया था? उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में किया था। और माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? विश्व की पहली महिला, तो वह थी जुंको तबई। और बछेंद्री पाल जो है, बछेंद्री पाल ये माउंट एवरेस्ट की चोटी पर पहुंचने वाली प्रथम भारतीय महिला है। ये वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में एवरेस्ट की चोटी पर पहुंची थी, वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में। अरुणिमा सिन्हा ये माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली भारत की पहली दिव्यांग महिला है। इन्होंने वर्ष 2013 में एवरेस्ट फतह की थी, 2013 में। अगला प्रश्न है, गोल्डन रॉक पेगोडा किस देश में है? तो गोल्डन रॉक पेगोडा जो है यह म्यांमार देश में स्थित है। यह बौद्ध धर्म का प्रमुख तीर्थ स्थल है। अंकोरवाट मंदिर कहाँ स्थित है? तो अंकोरवाट मंदिर जो है यह दुनिया का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है। कहाँ स्थित है? कंबोडिया में है। अगला प्रश्न है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार सबसे अधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य, सबसे अधिक आबादी वाला राज्य उत्तर प्रदेश है। और सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तो वह है सिक्किम। अगला प्रश्न है, भूटान की राजभाषा कौन सी है? तो भूटान की राजभाषा है जोंगखा, ठीक है। भूटान की राजभाषा क्या है? जोंगखा है। भूटान की राजधानी कहाँ है? तो इसकी राजधानी थिम्पू है। इसकी मुद्रा क्या है? नगुल्ट्रम है। अगला प्रश्न है, हीराकुंड बांध किस नदी पर निर्माण किया गया है? तो हीराकुंड बांध जो है यह महानदी पर निर्मित है। हीराकुंड बांध महानदी पर, हीराकुंड बांध का निर्माण महानदी पर किया गया है। यह भारत की सबसे लंबी बांध है। हीराकुंड बांध भारत की सबसे लंबी बांध है। और हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? तो यह उड़ीसा में है। बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? महानदी को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह मानव द्वारा खोजा गया प्रथम ग्रह है? तो मानव द्वारा खोजा गया प्रथम ग्रह है अरुण, ठीक है, यूरेनस। यूरेनस है मानव द्वारा खोजा गया पहला ग्रह। यूरेनस की खोज किसके द्वारा की गई थी? विलियम हर्शेल द्वारा की गई थी। कब? सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में। सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे पुराना बांध कौन सा है? तो देखिए, भारत का सबसे पुराना बांध, सबसे प्राचीन बांध वह है ग्रैंड अनिकुट बांध। इसे कल्लानाई बांध भी कहा जाता है। इस बांध को चोल वंश के शासक करिकलन द्वारा पहली शताब्दी ईसा पूर्व में निर्मित कराया गया था। कल्लानाई बांध किस नदी पर निर्मित है? तो यह कावेरी पर है। यह बांध किस राज्य में है? तो यह तमिलनाडु में है। और नागार्जुन सागर बांध और अलमाटी बांध, ये दोनों जो बांध है ये कृष्णा नदी पर निर्मित है। नागार्जुन सागर बांध तेलंगाना राज्य में है और अलमाटी बांध कर्नाटक राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में स्थित वैश्विक विरासत स्थल भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? तो भीमबेटका जो है पाषाण आश्रय रॉक शेल्टर के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। पाषाण आश्रय यानी रॉक शेल्टर के लिए भीमबेटका प्रसिद्ध है। यहाँ करीब 600 गुफाएं हैं। इन गुफाओं का इस्तेमाल आदि मानव, आदि मानव लोग रहने के लिए अपने घरों के रूप में किया करते थे। भीमबेटका भारत के किस राज्य में स्थित है? तो यह मध्य प्रदेश में है और यह यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत स्थल में शामिल है। अगला प्रश्न है और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, किस अभयारण्य को पूर्व में भरतपुर पक्षी अभयारण्य के रूप में जाना जाता था? तो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो है यह पहले भरतपुर पक्षी अभयारण्य के रूप में जाना जाता था। कहाँ पे है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान? तो यह राजस्थान राज्य में स्थित है। समसपुर पक्षी अभयारण्य यह यूपी में है, उत्तर प्रदेश में, रायबरेली में।
मयानी पक्षी अभ्यारण्य, मयानी पक्षी अभ्यारण्य यह कहाँ पे है? तो यह महाराष्ट्र में है। और देखिए सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य, सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य जो है यह गोवा राज्य में स्थित है, ठीक है। भारत का बर्डमैन किसे कहा जाता है? सलीम अली को कहा जाता है। सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य का नाम जो है, जो कि गोवा में है, इन्हीं के नाम पर रखा गया है, सलीम अली के नाम पर। ये एक पक्षी वैज्ञानिक थे सलीम, सलीम अली। देखिए एक है सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, ये तो यहाँ पे है सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य जो कि गोवा में है, और एक है सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान, तो यह कहाँ पे है? तो सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर में है, ठीक है, जम्मू कश्मीर में है। तो आप इन दोनों को याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स ये थे ज्योग्राफी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। अब अंत में आपके लिए क्वेश्चन है, स्वतंत्र पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो इसका सही जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक तथा Share जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.